इस विडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस विडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह ले। और आपको इसे केवल उन दिनों में लेने की आवशक्ता हो सकती है जब आपके लक्षन हो। यदि आप लक्षनों को रोकने के लिए इसका सेवन कर रहे हैं, तो आपको अधिक से अधिक लाब प्राप्त करने के लिए इसका नियमित रूप से उपयोग करना चाहिए। इस दवा को अपने चिकित सक द्वारा बताई गई खुराक और अवधी में लें। इसे पूरा निगल लें, इसे चबाएं, कुछलें या तोड़ें नहीं। सेलफीलिन M5MG, 10MG टेबलेट भोजन के साथ या बिना भोजन की ये इसे लिया जा सकता है। लेकिन बहतर यह होगा कि इसे एक नियत समय पर वरियता के साथ लिया जाए। सेलफीलिन M5MG, 10MG टेबलेट दो दवाओं का एक मिश्रन है लिवोसेटरिजीन और मोंटलुकास्ट जो अलजी के कारण छीकने और नाक बहने की समस्या से राहत दिलाता है। लेवोसेटरिजन एक एंटियलिजिक है जो नाक बहने, आखों से पानी आने और छीकने के लिए जिम्मेदार कैमिकल मेसेंजर यानि की हिस्टामाइन को रोकता है। मोंटलुकास्ट एक लिउकोट्रियन विरोधी है। यह एक अन्य रासायनिक संदेश वहक यानि की लिउकोट्रियन को अवरुद करके काम करता है। यह वायुमार्ग और नाक में सूजन यानि की सूजन को कम करता है और लक्षनों में सुधार करता है। विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको यह विडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को टन अन आल नोटिफिकेशन पर सेट करें। धन्यवाद।